जी भही असलाम अलेकुम केफ टू लेक्चर निम्बर अच्छे जी कला में एक सवाल कर रहे थे क्विश्चन नमर ग्यारा को निकालें पास्ट पेपर को क्विश्चन नमर ग्यारा इसमें जो पॉइंट नमबर थ्री था फोर नी नी जिसमें वो गर्मेंट का एंप्लॉई था वन की मैंने का था आपको इंग्लिस लिखता हूँगा तो पॉइंट नमर वन की इंग्लिस तरह लिख लें अच्छा जकम नमबर को वो कैनेडा भेज दिया गया कितने साल के लिए तीन साल के लिए तो मिस्टर शाह अगर मिनिस्ट्री आफ फॉरण अफेर्ज में काम कर रहे हैं तो क्या इसका पाकिस्तान का स्टे काउंट किया जाएगा या गर्मेंट एंप्लॉई होना ही इसको रेजिडेंट बना देगा तो जो साहब ऐसे हैं जो के पाकिस्तान के अंदर मौजूद ना भी हो लेकिन गर्मेंट एंप्लॉई हो जिनकी पोस्टिंग अबरॉड हो जाए तो इनका गर्मेंट एंप्लॉई होना ही इनको क्या बना देगा रेजिडेंट बना देगा ये बात कल की थी चलें जी लिख Okay, an individual shall be considered as resident individual, if he is an employee or official, an individual shall be considered as resident individual, if he is an employee or official of federal or provincial government, posted abroad, an individual shall be considered as resident individual, if he is an employee or official of federal or provincial government, posted abroad during the tax year, in this case, as he is, in this case, as he is an employee of government, in this case, as he is an employee of government, so he will be considered as, calling resident individual, so, is co resident individual, samjha jayega. Okay. अशेल है, अशेल जाजेल आजा है। जो हमकाल पढ़़े थे जाजीए आजय और है। आजय जयें जामकल पर रहuna है। अच्छा जी हमारे law में जो persons हैं वो तीन किसम के हैं इसमें दो और भी मैं बनाऊंगा यानि टोटल पांच है आपने डायग्राम में अभी सिर्फ तीन बनाने हैं इंडिविज्वल एओपी और कमपनी दो और हैं वो मैं बाद मैं बनाता हूं एक डॉक्टर साब अगर एक क्लिनिक चला रहे हैं तो इनको क्या कहा जाएगा इंडिविज्वल एक दुकान दार है केला दुकान चला रहे है इससे क्या कहा जाएगा इंडिविज्वल एयोपी होती है भाई ते देख लो एयोपी होती है partnership एयोपी क्या होती है association of persons partnership तो दो लोग मिलके अगर कारोबार शुरू कर दें इसे क्या कहा जाएगा एयोपी दो तीन लोग मिलें एक सफ़ा पकड़ें उस पे agreement sign करें कि हम profits business के share किया करेंगे ये एयोपी बन जाएगी इसी तरह दो चार लोग मिलके company भी बना सकते हैं तो फिर एयोपी और company में फरक क्या है दो चार लोग मिलके एयोपी बना लें दो चार लोग मिलके company बना लें इसमें फरक क्या है तो भाई जो company होती है ना company उसने जाना होता है आपने किदारे का नाम सुनाओगा Securities and Exchange Commission of Pakistan इधर अटेंटिव रहें Securities and Exchange Commission of Pakistan तो SECPA किदारा है उम्हेर भी बाद में कर लीजेगा SECPA किदारा है जिसके पास आपने जाना है और उसके पास जाकर आपने अपने आपको रिजिस्टर करवाने तो अगर Royal Fan वाले कहते हैं कि हम अपने आपको कमपनी कहलवाना चाहते हैं तो ऐसी सुरत में Royal Fan वाले क्या करेंगे Royal Fan वाले किस के पास जाएंगे Securities and Exchange Commission of Pakistan SECP के पास जाएंगे और जाके अपने आपको रिजिस्टर करवाएंगे अगर कोई partnership firm है दो तीन लोग मिलके कहते हैं हम partner बनेंगे और partner बन के कारोबार शुरू करेंगे इन्होंने किसी के पास जाना नहीं एक बात याद रखेगा यह जो partnership firm होती है इन्होंने किसी के पास जाना नहीं होता पाकिस्तान में ये बस partnership firm क्या है आपने साथवले से मिलके काम शुरू किया आपने साथवले को का यार ऐसा करते हैं पिछली गली के अंदर जो है वो कुछ दुकान ले लेते हैं और दुकान लेके वहाँ पे बोतलें बिस्किट बेचते हैं कॉलिज से माशाला बड़े बच्चे निकल रहे ह जरूरी नहीं है हाँ साल के एंड पे अगर आपने इतनी इंकम कमा ले जिस पर टेक्स बनता हुआ तो FBR में जाके आप टेक्स जरूर जमा करा दें लेकिन इस बात का यह मतलब नहीं होगा कि फिर आप अपने आपको कहीं रिजिस्टर करवा रहे हैं वो तो FBR में जाके आ इंदर एक मौहिदा जरूर करते हैं एक सफ़ा बनाते हैं सफ़ों पे तीनों पार्टनर्स के साइन होते हैं और उसके बाद कारवार शुरू होता है लेकिन कंपनी में फॉर्मेलिटीज ज्यादा हैं ना सिर्फ आपने एक सफ़े बनाने हैं बलके हकूमत को जाके बो जमा करवाना पड़ेगा रिजिस्टर करवाना पड़ेगा किस दफ्तर में जाना पड़ेगा स्क्रेटीज इन एक्स्चेंज कमिशन ऑफ पाकिस्तान अच्छा जी तो इंडिविज्व पार्टनर्शिप्स और कंपनीज कल हमने पढ़ा था इंडिविज्व कब रेजिडेंट रेज्टन बनता है हमने यह नीपपढ़ा था कि इंडिविज्व कब नौन रेजिडेंट बनता है लेकिन और उयम्лоपीजिज आ यह कि doğru bisa फूदि रेज़िटन सब्सक्राइब शुद égal इसे तरह कमपणी भी हो सकती है हृँ यह चले नोटक्त झाल झाल कलम ने ये पढ़ लिया था फिर मैंने हाइलाइट किया है इंडिविजल कब रेजिडेंट बनता है एधर जनरल लूल उसका स्टेए पाकिसान में 183 डेज या उससे ज्यादा हो लेकिन अगर वो इंडिविज्वल गर्मेंट का इंपलॉई है तो उसका नमबर अफ डेज भी अग्या चाहें रेकान नहीं किये जाएंगे वह चाहें बाइर के मुल्क में पूरा साल भी रहा फिर भी वह समझा जाएगा रेजिडेंट वीजियल समझा दाएगा कि आज हमने यह पढ़ना हें एउपी कब रेजिडेंट बंती है और कम्पनी इस तो तो इस है रेजिडे इसमें आप पहले देख लें जी रेजिडेंट कंपणी और नीचे रेजिडेंट एओपी रेजिडेंट एओपी देख लेते हैं पहले मुझे पता है इंडिविज्व में एक पॉइंट रहता है कलवाला वो मैं आपको करवाओंगा रेजिडेंट एओपी किस वकस रेजिडेंट बनती है मिलगया अच्छा दी एओपी किस वकत रेजिडेंट बनती है ऐओपी में होते हैं पात्नर्स एओ पी का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट किसके हाथों में होते हैं पार्टनर्स कंपनी का कंट्रोल एंड मैनेजमेंट किसके हाथों में होते हैं डारेक्टर्स, डारेक्टर्स के हाथों में और AOP का कंट्रोल और मेनेज्मेंट पार्टनर्स के हाथों में यह कोई शफ़े के टॉप पे आप वही रज़र आ रहा होगा रेजिडेंट AOP, मिलगी है? अच्छा अगर AOP के पार्टनर्स पाकिस्तान में मौजूद है सारे या सारों में से कुछ तो AOP क्या बन जाएगी? रेजिडेंट कितने अर्से के लिए? चाहे एक दिन के लिए विसाल के तोर पे एक AOP ऐसी है जो के पाकिस्तान के अंदर इंजमामुलख और एक एसे कलाइन मुझताक है शाहिद अफ्रीदी है इन तीनों ने मिलके कोई पार्टनर्शिफ शुरू कर दी चलो जी हम इसी बना के बेचते हैं तो एन तीनों ने मिलके जो पार्टनर्शिब शुरू की ये सारे ये तीनों तो रहती ही पाकिस्तान में मौजूद हो जिस वकर decision making और ही होती हो ठीक है मिसाल के तोर पर ऐसा भी हो सकता है कि डोनल्ड ट्राम्प और सिरिलंका में मुरली धरन ये दोनों मिलके partnership कर लें और पाकिस्तान के अंदर जो है वो गंदुम बेचने का काम शुरू कर दें अब ये दोनों मिलके जब करवबार शुरू करें और पाकिस्तान में गंदुम बेचने का काम शुरू कर दें तो अब क्या ये एओपी resident बनेगी या non resident उसके लिए हम इस एओपी से एक सवाल पूछेंगे तुमारे दोनों पार्टनर या दोनों में से कोई एक पार्टनर पाकिस्तान में अगर एक घंटे के लिए भी आ गया और आके decision लेके चला गया तो वो एओपी क्या बन जाएगी resident एओपी इसमें एक बंदा भी पाकिस्तान के अंदर आ जाए और decision लेके चला जाए तो ऐसी सूरत में वो एओपी भी क्या बन जाएगी दोनों पार्टनर्स काना ज़रूरी है या दोनों में से कोई एक आदा भी आ सकता है एक कर लें आदा को तो कैसे बलाएंगे एक कर लें तो दोनों भी आ सकते हैं एक भी आ सकते हैं तीन है तीनों भी आ सकते हैं तीन है एक भी आ सकते हैं तो an aop shall be considered as a resident aop for a if control and management जानी partners जो इनके business को देख रहे हैं इफ दा पार्टनर्स आज जो बाते हो रही हैं उनका कल वले बातों से ज़्यादा लिंक नहीं है इसने जिनका first day है वो कुछ परिशान नहूं इफ दा पार्टनर्स ऑफ दा aop situated wholly सारे आ जाएं या सारों में से थोड़े से आ जाएं कहां आएं कितने अरसे के लिए at any time in the year anytime in the year का क्या मतलब है 183 days के लिए एक दिन के लिए एक मिनट के लिए एक लम्हे के लिए भी आ सकते हैं तो यह भी साथ असी डेफिनेशन है एन यूपी चल्मिया रेजिदेंट एओ पी इफ कंट्रोल and management of the phase is situated सारे के सारे और थोड़े से इन पाकिस्तान है अने ताइम इन दा ये अच्छा यह हो गया सक्शन 84 अब हम देखतेंगे किसकी डेफिनेशन रेजिदेंट कंपनी की रेजिदेंट कंपनी किस वकत रेजिदेंट समझी जाएगी अच्छा पाकिस्तान के अंदर कौन सा लौ है जो कंपनी की इन कॉर्पोरेशन को देखता है हाँ पाकिस्तान में कंपनी एक्ट 2017 अच्छा यह जो रॉयल फैन वाले हैं इन्होंने अपने आपको कंपनी एक्ट 2017 जो पाकिस्तान का लौ है इसमें इनकॉर्पोरेशन रिजिस्टर करवाया होगा येस इसी तरह हायर कंपनी है वो इसी बनाते हैं उन्होंने पाकिस्तान में कमपनी लौ में अपने आपको रिजिस्टर करवाया होगा येस उन्हें रिजिस्टर कराया हो जी एफसी फैन वाले हैं गुजरात फैन वाले हैं उन्हें अपने आपको पाकिस्तान के के लौ में रिजिस्टर करवा ले वो कंपनी तो बाइ डिफॉल्ट ही क्या बन जाएगी रेजिडेंट बन जाएगी अकंपनी शेल भी या अगर कानून ने बनाई या खुद बनी थी पर कानून के तहट अपने आपको इसने रिजिस्टर करवा लिया वो कानून कौन साए Companies Act 2017 तो जो कंपनी पाकिस्टान में अपने आपको Companies Act 2017 के तहट रिजिस्टर करवा ले वो कंपनी बोलें क्या बन जाएगी रेजिडेंट कंपनी बन जाएगी अब जी कोका कोला है वो कहें जी मैंने पाकिस्टान के अंदर अपनी ब्रांच खोलनी है अगर तो वो कोका कोला पाकिस्टान में अपनी ब्रांच खोले और वो पाकिस्टान के लौ में अपने आपको रिजिस्टर भी करवाना पसंद करें फिर तो वेलकम पॉइंट A के तहट आप रेजिडेंट बन जाएंगे लेकिन अगर कोका कोला वाले कहें कि जी पाकिस्तान के लौ में हम अपने आपको रिजिस्टर नहीं करवाना चाते बस हम वैसी ब्रांच चलाएंगे हमारा हेड आफिस बाहर है बाहर हमने आपको रिजिस्टर करवाया है हर मुलक में जाके क्या अपने आपको रिजिस्टर करवाते हैं फिरे कंपनी लौ के तहद तो इसलिए हम पाकिस्तान के कंपनी लौ में अपने आपको रिजिस्टर करवाना नहीं चाहते ऐसी कंपनी के लिए बड़ेगा पॉइंट बी आगे पॉइंट B कहेगा कि अच्छा भाई ठीक है कोक वालो आप अगर अपने आपको पाकिसान के लौ में रिजिस्टर नहीं करवाना चाते हैं ना करवाओ कोई मसला नहीं आप ये बताओ कि आपका management and control कहां है आपका management and control कहां है यनि कोका कोला का management and control कहां है वो होंगे इनके directors इस case में आपको पता है partnership के firms में जो management and control संभालते हैं वो partners होते हैं और company के case में जो management and control संभालते हैं वो directors होते हैं तो पूछा ये जाएगा कि भाईजन directors कहां पर हैं अगर directors सारे के सारे बोलें साथ अले के कान में सारे के सारे डारेक्टर्स एक मिनट के लिए भी पाकिस्तान इकठे आ जाएं कंट्रोल चलाने के लिए तो वो कंपनी रेजिडेंट बनेगी वरना वो कंपनी रेजिडेंट यहां होली और पाठली का लफ्स ने लिखावा यहां अंग्रेजी वो ही है जो योपी के अंदर है लेकिन एक लफ्स बस डिफरेंट है कंट्रोल एंड मैनेजमेंट यह नि डिरेक्टर्स कंट्रोल एंड मैनेजमेंट आफ दा फेर्ज अफ कंपनी सिट्वेटेज सारा का सारा सारा का सारा 컨्ट्रोल निमेंट कहा हो इन पाकिस्तान कितने अरसे के लिए एक लम्मे के लिए भी हो सकता है तो इस कंपनी को क्या कह दिया जाए गा अब अगर इसको बात को मैं डायाग्राम के जरीए बनाओं तो यह इस तरह बनेगी companies के लिए यह rule है कि अगर तो उन्होंने अपने आपको incorporate करा लिया पाकिस्तान में company law के तहद तो तो वो क्या है अगर not incorporated in पाकिस्तान under company law लेकिन अगर अपने आपको company law में रिजिस्टर ना करवाएं तो फिर क्या देखा जाएगा if control and management is situated तब जाके क्या बनेगी यह rule है not clear पाद है जाएगा आपको कि अच्छा जी यह जो योपी है और कंपनी है दोनों के अंदर यह बात है कि डिरेक्टर्स आएं या पार्टनर्स आएं कंपनी के केस में तो सब को आना पड़ेगा और पार्टनर्शिप के फिर्म में केस में सारे भी आ सकते हैं सारों में से थोड़े भी आ सकते हैं यह किसी परसनल काम से नहीं आएंगे लिए बिजनस डिस्केशन के लिए आएंगे अगर बिजनस अगर लेके गए तो इस बात को मुकदम रखा जाएगा लेकिन इस बारीकी में को एक अप जाता नहीं इसलिए इसको मैंने भी कुछ जादा डिस्कॉस नहीं किया फिर एक और भाई ने सवाल पूछे कि अगर को ड बनाना है या नहीं बनाना उसके रेज़ेट विजल वाला रूल लगेगा तो हम सब यह बात करें कि कंपनी गब एप बने के शरत है कि कंपनी के सारे डाम स्वारे में बिजून लेने के लिए हैं यह बात है युज और अगर इधर मैं लिख दूंए फ्ट कंट्रोल management is not holy in Pakistan तो क्या बन जाएगा non-resident और अगर इधर मैं लेखते हूं if it is holy in Pakistan तो resident अच्छा आप एक चीज observe करें कि AOP में एक ये point था लेकिन company में 2-3 point है the reason is कि AOP किसी law में अपने आपको register नहीं कराती न तो AOP के लिए बस simple सा रूल है सारे पार्टनर या थोड़े से पार्टनर पाकिस्तान में यह resident बन गई कंपनी के लिए पहला रूल कुछ हो रहा है या तो अपने आपको company law में रिजिस्टर करवा हो फिर डिरेक्टर देखे नहीं जाएंगे जब आपने अपको और पाकिस्तान के लाव में रिजिस्टर नहीं कर रहा है पिर डिरेक्टर वाला सवाल पूछना है पिर सारे डिरेक्टर अगर आएंगे तो company क्या बनेंगी और यह फिर बड़ा रेर सरकंस्टांस में सारे डिरेक्टर आते होंगे डारेक्टरी अगर ये को तो फिर उसी को बला लू बबलू को फिर वो resident मझेगे अच्छ जी point C तेन गभंएंट्स होती फैडल गभंएंट प्रोविंशल गभंएंट और लोकल गभंएंट यहां दो गभंएंट्स का जिकर है प्रोविंशल गभंएंट और लोकल गवर्मेंट फैडल गवर्मेंट तो वो शवासरी वली प्रोविंशल गवर्मेंट जो सूबों वली है और लोकल गवर्मेंट होती है जो नाजिम होते हैं अलाके के उनकी हकूमत होती है तो लोकल गर्वर्मेंट से होती है अच्छा अब सवाल ये है कि प्रोविंशल गर्वर्मेंट और लोकल गर्वर्मेंट का लफ़ यहां लिखा है फैडल गर्वर्मेंट का लफ़ जो है वो यहां नहीं लिखावा इसलिए कि फैडल गवर्मेंट को आपको कमपनी बनाने की जरूरत नहीं है कि फैडल गवर्मेंट को आपको कमपनी है तो यह अजीब सी बात होगी फैडल गवर्मेंट को कमपनी कहना अजीब सी बात होगी इसलिए थोड़ी देर में मैं आपको federal government को बताऊंगा ना यह individual है न एयोपी है ना company है बलकि federal government अपने अंदर ही अलग से एक person है उसकी बात मैं बात मैं करूँगा federal government के रावा और कुछ सी government बज़ गई provincial और local government अब provincial और local government ने ना कभी कभी tax देना होता है अब आप हैरान होंगे आप एंगे government ने क्यों tax देना है government तो tax लेती है लोगों से ना कि government tax दे तो हम आने वाले दिनों में result के बाद पढ़ेंगे कि अगर provincial government अपने सूबे से बाहर जाके कोई काम करे तो फिर आपको सूबे में दूसरे सूबे में जाके tax देना पढ़ेगा तो इसलिए as a precautionary major उसने government को किसी category में फैंक दिया वो किस category में फैंक ना उसने मुनासिब समझा उसने का government को individual में फैंकूं? नहीं provincial government की बात करा हूँ provincial government को EOP में फैंकूं? नहीं उसने provincial government को किस की definition में फैंक दिया? company की definition में फैंक दिया अब अगर कल कलांग को जाके कभी provincial government को tax देना पढ़ा तो उसको किस definition के मताबिक हम fall कराएंगे? company की definition तो इसलिए दो चीज़ें जिनको जबरदस्ती उठाके हलाँ कि ये companies नहीं हैं ये SECP में जाके अपने आपको रिजिस्टर नहीं करवाती ही जबरदस्ती उठाके हमने किस की definition में डाल दिया? company की provincial government और local government clear? तो ये तीन जी situations हो गई जो किस को deal करेंगी? resident company को अब जी अब आप मुझे बता दें के हमारी सारी बात की समरी क्या बनी? अभी इसको side पर रखें resident individual को ने? 183 days या उससे ज़्यदा रुके या government का employee हो कोई involve हो साथ होंट हिलाने से depreciate नहीं करेंगे EOP कब resident है? EOP तब resident है जब इसका management and control हो लिए पार्टली पाकिस्तान में हो company या तो पाकिस्तान के law में अपने आपको रिजिस्टर करा ले तो भी resident है नहीं रिजिस्टर कराती है तो सारे डिरेक्टर पाकिस्तान आ जाए तो resident है और provincial government और local government भी company की definition में fall करेंगी किनका? provincial government जो पाकिस्तान की है वो तो resident ही होगी ना फिर ओके अच्छा जी resident individual में या नमारा आखरी point रह गया था point number D रह गया था ना point number D रह गया था वो ज़रा उसको देखते हैं I hope आप सही जगा पे पहुंचे हैं यह देख लें point D है उसके साथ दो bullets भी बने में नीचे examples भी हैं मिल गया? किसी जमाने में यहां point B भी होता था लेकिन वो किसी ज़रा से delete हो गया है इस session में इस दफ़ा पहली दफ़ा FBR ने यह point D डाला है point D इससे पहले मौझूद नहीं था point D बिलकुल जो है वो निया point आया है law में तो यह पिछली दफ़ा जो लोग paper देके आया है उनको यह point D नहीं पता था यह point D बिलकुल नहीं आया है इस तफ़ा आया है इसलिए इसकी नीचे example भी डाल दिया अच्छा जी point A जो कल हमने resident individual की definition में पढ़ा था वो एक general rule था क्या? individual को resident बनाने के लिए देखा जाता है उसका stay पाकिस्तान में vanity three days या उससे ज्यादा हो इसी तरह individual के लिए एक specific rule था वो सारे individuals पाकिस्तान में जो government employees हैं उनके लिए देखा जाता है कि वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो मौझूद कितना रहे इस बात को नहीं देखा जाता है बलके इस बात को देखा जाता है कि government employee है और अगर posting हो गई है abroad तो भी वो क्या बन जाएंगे अब यह जो point D है यह भी एक specific point है point C किनके लिए था अच्छा paper में आपने ऐसे नहीं लिखना होगा A, C, D paper में 1, 2, 3 करके भी लिख देंगे तो कोई मसला नहीं अच्छा point B, C था government employees के लिए यह जो point है ना यह है frequent travelers के लिए frequent travelers के लिए frequent travelers क्या मतलब जो बहुत ज्यादा बाहर के मुलकों में घूमते फिरते रहते हैं double L आएगा पता नहीं अच्छा तो यह frequent travelers के लिए point है जो अक्सर बाहर के मुलकों में आते जाते रहते हैं फिल हाल आप example पढ़के पहले वाली अपना कल वाला knowledge अपलाई करें जो point A में हमने पढ़ा था Mr. Kamran is a citizen of Pakistan He stayed in China for and he stayed in Germany for His stay in Pakistan is for विरह कल वाला rule लगाएं और कल वाला rule लगाकर आप मुझे बताएं ये बंदा आपको resident लग रहे या non-resident ये बंदा आपको क्या लग रहे हमने क्या कहा था कहां पर stay count करना है Pakistan का stay count करना है हमने क्या कहा था कहां का stay count करना है क्या ये 165 is less than 183 days therefore based on your yesterday's knowledge ये जो कामरान साब है he will be considered as non-resident क्योंकि हमने residential status determine करना होता है citizenship की base पर नहीं कि उसके पास ID कार्ट कहां का है हमने number of base देखने होते हैं तो apparently इसको उर्दों में बजाहिर कहते हैं बस जाहिर ये बंदा क्या नदर आ रहे हैं non-resident लेकिन बिलकुल पाकिस्तान के law में एक नई चीज आई है जिसको अभी हम समझने की कोशिश करते हैं हमने ना दो सवाल पूछने है इस scenario में दो सवाल पहला सवाल पहला सवाल ये पूछना है ये data आपके सामने है चाइना में कितने दिन रहा है जर्मनी में 100 days 100 plus 100 165 days कहा रहा 200 plus 165 365 साल में भी कितने दिन होते है 365 days पता है जब बताना पड़ेगा ये भी पता है तो साल में 365 days होते है अच्छा अब आप मेरे दो सवाल आप इस से पूछेंगे इस data से दो सवाल पूछेंगे कामरान से पहला सवाल कामरान क्या तुम citizen हो ये सर्नों में जवाब दे बताएं तल्दी कामरान citizen है येस दूसरा सवाल मेरा गोर से सुनिएगा क्या किसी और foreign country में ये 182 days से ज्यादा रुका Excellent पहले सवाल का जवाब आपने किया दिया दूसरे सवाल का जवाब कल मैं पाकिस्तान का stay count करने को कह रहा था आज मैं पाकिस्तान का stay नहीं count करने को कह रहा हूँ आज मैं बाहर का stay count करने को कह रहा हूँ कल मैं 183 days बोल रहा था आज मैं 182 days बोल रहा हूँ I repeat both questions पहला सवाल क्या ये बंदा citizen है क्या इसका single foreign country में किसी एक foreign country में क्या किसी एक foreign country में भी चाहे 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 जर्मनी ले ले किसका stay 182 days से ज्यादा है जब पहले सवाल का जवाब आए पेपर में yes citizen वाला और जो दूसरा सवाल मैंने पूछा है आप से उसका जवाब पेपर में आए आपके जहन में no इस बंदे को भी आपने resident बना देना है हलाए कि इसका stay 183 days से कम है इस बंदे को भी आपने क्या बना देने है अब इसकी logic सुने पहले सवाल सुनने दुबारा क्या ये बंदा citizen है परक्सान का citizen है क्या इसका stay single foreign country में 182 days से ज्यादा है किसी एक single country में अब बजाहिर असल में हो बता क्या रहा है कि इसको मैं थोड़ा सा डेटे को और तोड़ता हूँ logic समझाने के लिए 165 days ये पाकिस्तान में रहा 50 दिन चाइना में रहा सवाल बदल रहा हूँ 50 दिन चाइना में रहा 50 दिन इंडिया में रहा 50 दिन अफगानिस्तान में रहा 50 दिन जर्मनी में रहा अब हर मुलक में थोड़े थोड़े दिन रह रहा है frequent traveler है अब पाकिसान के खूमत ने इससे कहा उतर तुम्हें तो कोई मुल्ग घास ही ने डाल रहा 50 पचास दिन तो मुदर रहते हो कोई जाके तुम्हें रेजिरेंट मानी ने रहा चाइना में तुम 50 दिन रहेगे चाइना वालों ने तुम्हें रेजिरेंट कहने लग जाने कभी भी नहीं इंडिया में तुम 50 दिन रहे उन्हें तुम्हें रेजिरेंट कहने लग जाने कभी भी नहीं तो भाइजन फिर आपको हम ही रेजिरेंट कह देते हैं है तो पिदाइश इदर की आपकी सिटिजन तो आप इदर की है तो इसलिए हम ही आपको क्या करार दे देते हैं थोड़ी समझ आई बात की असल मैं उसे कोई मुलक वाला धास नहीं डाल रहा हूँ तो बीस दिन इदर चला जाता है और एक्जामपल को ब्रेक कर लें ब्रेक हो रहा है और एक्जामपल को ब्रेक कर लें बीस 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 दिन करते दस मुलकों में रहा दो सो दिन अब किसी मुलक वाले ने इसको लिफ्ट नहीं कराई और कोई इसको रेजरेंट नहीं मान रहा अपने है मुलका तो पाकिस्तान में 165 डेज रुक गया चाहे 165 डेज रुक है फिर भी इसको क्या करार दे दे रेजरेंट अब आपने दो सवाल पूछने है पहले का जवाब आया करेगा दूसरे का जवाब आया करेगा नो आपने इस बंदे को क्या करार दे दिया करना है अगर इन दोनों सवालों का जवाब कुछ भी डिफरेंट हो जाए ना दोनों का जवाब ही आना जरूरी है पहले का हमेशा दूसरे का हमेशा नो इसके इलावा अगर कोई भी जवाब है जानी दोनों का यस आजाए दोनों का नो आजाए फिर भी आपने फारख करना है इसको सिर्फ एक ही जवाब आना चाहिए पहले का यस दूसरे का नो तो एसी और इसमें आपने स्टे कौन सा काउंट करने है पाकिस्तान वाला स्टे काउंट करने है या बाहर वाला सारे मुलकों का टोटल करके काउंट करने है या किसी एक कंट्री का देखने है किसी एक कंट्री का देखने है ओके तो लास्ट टाइम कामरान is a citizen of Pakistan क्या इसका stay किसी एक बाहर के मुलक में बाहर के मुलक में 180-2 days से ज्यादा है इसका जवाब क्या आ गया एक का जवाब yes आया दूसरे का जवाब नौ आया आप इसे फिर पाकिस्टान का रेजिडिन्ट करार दे दें क्योंके कोई मुलक सो सो दिन पे इसको lift नहीं किरा रहा इसको resident नहीं मान रहा तो फिर बहालत मजबूरी कौन इसको resident मान ले अपना पाकिस्टान वाले resident मान ले पहले law की provision पढ़े फिर solution पढ़े इसमें आपने दूसरा bullet नहीं पढ़ना सिर्फ पहला bullet पढ़ना है he is a citizen of पाकिस्टान and he is not मुझूद in other country तो law वले नहीं लिखा हूँ law वला थरा मुश्किल लेंगविज लिखता है other सिम्राज single है single country other को अंडरलाइन करके single country इधर इधर ये वला अधर ये वला other underline करके single country he is a citizen of पाकिस्टान and is not मुझूद in single country for more than और ये कौन सी single country है ये भी उपर लिख लें foreign होनी चाहिए ये कौन सी single country हो foreign country single foreign country any other से मुराद वो ही है ना पाकिस्टान के लावा single foreign country other का मतलब single foreign is not in single foreign country for more than 182 days अब आप एक काम करें दूसरा सवाल ना उर्दू जबान में दरा लिख लें ताकि दूसरा सवाल जब आपको पेपर में आए तो आपको पता हो दूसरा सवाल उर्दू में लिख लें क्या ये बंदा single foreign country में 182 days से ज्यादा रुका ये सवाल आपने पेपर में आपने माइंड से पुछा करना है क्या ये बंदा जरूर लिखें उर्दू में क्या ये बंदा single foreign country में 182 days से ज्यादा रुका क्या ये बंदा ये बंदा लॉजिक कितनों को समझ आगी है 40-40-50-50 दिन बाहर के मुलकों में भूंग रहा है ना तो अब कोई इसको resident मान ही ने रहा तो फिर कौन गले लगा ले पाकिसान पाकिसान कहे हमारी आगोश में आजो बेटा इधर बैठ जो पिर तुम क्या हो हमारी नजर में तुम ही क्या हो resident अज जी एक मिनट सवाल पूछ लेने पहले 182 से ज्यादा more than 182 मैंने सवाल के लेख वाया उर्दो में एक्जेक्ट 182 बनी 182 दिस से ज्यादा हाँ, बस हमने ये सवाल उससे पूछ लिया करना है चाइना के रूल्स हमें नहीं पता वो हमें देखने भी नहीं हमने वो पिर और बात है दोनों मुल्क कहते रहें वो मर вм्जी है हमने बस पाकिसान के रूल लगाना है हमने सिर्फ ये सवाल पूचके रूल लगा दिया करना है पाकिस्तान का रेजिडेंट आजा नहीं हमने ये नहीं डिसाइड करना कि चाइना का रेजिडेंट आजा नहीं हमने सिर्फ जो ये रूल लगाए है हमसे पेपर में यही सवाल आएगा in the light of Pakistan का rule वो resident है या नहीं in the light of China का rule वो जो मरजी है हमें उससे concern नहीं होस्त है चाइना वालों के जो मरजी rule हो और चाइना वालों के 183 days rule नहीं होंगे हमें क्या पता हूं उनके क्या rule है यह बाट थोड़ी सी मैं touch करूँगा दूसरे point में फिलाल बात को simple लखें दरा ओके अब भी पढ़ें इसको solution इसका he is resident individual यह तो conclusion हो गया conclusion की basis क्या है एक सवाल का जवाब yes और दूसरे का no he is resident individual because he is and is not present in one foreign country for more than 182 days clear अच्छा अब जड़ा अगला सवाल आप ट्राई करें इसका मैंने solution चुपाया हूँ है दो सवाल पूछे मिस्टर तैमूर इजा इससे पहला सवाल पूछें क्या तुम citizen हो इसने का मैं citizen हूँ अगला सवाल he stayed in China for 180 and he stayed in Pakistan for 180 अच्छा वैसे एक बात याद रखेगा आप पेपर में पहले न पॉइंट ए लगाया करेंगे general rule पहले क्या लगाया करेंगे point A अभी मैं आपको बताऊंगा पेपर में आपको कैसे लहाम होगा point A कैसे लगाने और point D कैसे लगाने ठीक है जैसे ही पेपर आएगा सबसे पहले आपने point A लगाने जैसे मैं कामरान वाले सवाल में वापिस आजाता हूँ इसमें ज़रा point A लगाके बताएं आपको दिखने में ये बंदा क्या लग रहे है लेकिन अगर पेपर में citizen का लफस आजाए तो आपके कान खड़े हो जाने चाहिए कि यार citizen का लफस अगर उसने डाल दिया ना सवाल में तो point A तो मैं लगाके दरा नजर मार लूँ लेकिन वो मेरे से point D का concept बे चेक करना चाहरा है तो ये citizen का लफस आपने दिवाना वार ढूंडा करना है past paper का आपको इसके कोई सवाल नहीं मिलेगा क्योंकि past paper में तो ये कभी टेस्ट हुआ ही नहीं ये 6-7 महीने पहले ये पाकिस्तान में रूल आया नहीं तो past paper का आपको कोई सवाल नहीं मिलेगा लेकिन आपके past paper में जब सवाल आएगा तो सवाल के अंदर क्या लिखा हुआ करेगा ये बंदा क्या है citizen है और उसकी base के ओपर जो है उसका decision हुआ करेगा अच्छी तो अब दिखने में कामरान वले सवाल पे मैं point A लगा हूँ तो ये non resident लग रहा है लेकिन एक निया point भी आया है law में D अब मैं D लगा के देखता हूँ क्या ये citizen है क्या कि ये किसी single country में बनेटी टूडिस साथ रुका तो अब A के बनियाद पे तो कुछ और जवाब आ रहा था लेकिन D प्रिवेल कर जाएगा क्योंकि citizen का लफसा लिखा वे तो D की रोशनी में ये क्या बन जाएगा अब आपने कहना है conclusion के ये बंदा क्या है resident अच्छा ये एक्जामपल आई अब आपको इलहाम नहीं था पेपर में के A लगाने ये लगाने तो पहले आप general rule लगा लें कोई मस्दा नहीं A लगाएं A लगा के बता है पाकिसान का stay count करते हैं हमने तो ये सीखा था कल पाकिसान का stay count करते हैं पाकिसान के stay count करें 180 एक ही रोशनी में क्या है non resident अब जड़ा डी भी लगा लें क्योंके citizen का लख लखा हुए है अगर citizen का लख ना लखा होता है तो मैं D ना लगाता हुए क्योंके citizen का लख लख लखा हुए है आप D.B. लगा के चेक कर लें डी लगाके चेक करें क्या ये सिटिजन है दूसरा सवाल उर्दू में दरा पढ़ें क्या ये सिंगल फॉरंग कंट्री में वानेटे टू डेस से अधा रुका येस येस ये तो गड़ बड़ हो गई अब दोनों का जवाब क्या आगया येस तो फिर येस येस तो फिर ये सिट्डेंट नथ के लिए पाकिστान के लॉग के मताबिक जी ये बेंदा क्या बन गया और हमसे पेपर में भी पाकिसान के लौग का इस सवाल आने है He is non-resident individual दो दो, पहले सवाल का जवाब yes है दो He is a citizen of but but से आगे यह ली इंग्रेजी मने उठाई है लेकिन not कलबस अठाके but he is present in one foreign country for more than in one eighty two days clear अब इस concept को हम hold वे रख देते हैं इसको test में किसी में डालेंगे और test में डालने के बाद फिर discuss करेंगे ताके आपको A और B के अंदर अगर जहिन में कोई confusion रह जाए तो वो test में डल के clear हो जाए हमेशा A लगाने लेकिन अगर citizen का लफस आजे तो A कोर point भी लगा के चेक कर लेना है वो कौन सा D ये बात भी अगर आप उर्दों में लिखता जाते हैं लिख सकते हैं हमेशा A लगाने लेकिन अगर citizen का लफस आजे तो D लगा के चेक भी करना है अगर वो कर लो ना इंस्टॉल अपने मोबाइल में आप किसी के है तो कर दे यह सी बन हां पॉसिबन है कोई मस्वाइब पॉइंदी पॉइंदी पहले सवाल का जबाब क्याना चाहिए यह सीटिजन अपने मोजूद इन वन कंट्री पर मोर देन 182 अच्छे जो सेकंड बोलेट है ना ऐसे थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा है और यह पेपर में ऐसा सेनेरियो बेस में आपको टेस्ट नहीं करेगा लेकिन इस पर फिर भी को डिस्केशन हुई तो हम क्लास के अंदर कर लेंगे एक अजीब सी बात हो सकती है कि हो सकता है चाइना में कोई ऐसा रूल हो कि चाइना वाले इसको सो दिन पर ही रेजिडेंट बना दे हो सकता है चाइना में कोई ऐसा rule हो के चाइना वाले सो दिन पूरे करने पी इसको क्या बना दे फिर अगर चाइना वाले ने resident बना दिया तो फिर पाकिस्तान वाले back out कर जाएंगे और पाकिस्तान वाले कहेंगे चलो छोड़ो जार फिर लेकिन फिर ऐसे paper में line लिखी होगे full stop के बाद के as per china tax rules he is resident in china because china rule says that he if he stays for 100 days he will be considered as resident तो अगर ऐसी कोई बात paper में लिख दे जीब सी line paper में डाल दे इसका मतलब है वो जो फड़ा पड़ा था frequent travel का इदर जा रहा है उदर जा रहा है तो उसको चाइना वालों नहीं पकड़ के हमारी नदर में क्या है resident है तो फिर चाइना वालों ने पकड़ दिया तो फिर पाकिस्तान वालों को resident बनाने की जरूरत नहीं है लेकिन यह point को इतना test नहीं होगा यह parole of pointy paper में test होगा तो second bullet जरा मैं पढ़ने ही कोश्च करता हूँ and is not resident in any other और किसी और country में resident नहीं है लेकिन अगर किसी और country ने resident बना दिया तो फिर पाकिस्तान वालों को resident बनाने की जरूरत नहीं है बहराल इस दूसरे bullet को hold पर रखते इसको कल करेंगे इसकी मैंने को example भी नहीं डाली ठीक है तो फिर फिलहाल ये इस पहले बॉलिटी ज़्यदा important है और आई के अपने भी अपनी किताब में इस पहले बॉलिटी हद तक discussion की वी है ओके अब जी अगली हमारी जो discussion है वो ये है कि रेजिडेंट परसन कोन है क्या परसन कब रेजिडेंट बनता है तो वह एक असांसी definition है वहाँ लिखा होगा अब परसन शेल बी अ रेजिडेंट परसन if he is resident visual if he is resident aop and if he is resident company परसन एक broad love से ना परसन में इंडिविजर परसन से मुराद natural नहीं होता परसन आपको थे कंपनी सांस नहीं लेती ठीक है लेकिन company का आपने सुना वह दिवालिया हो जाता है तो पर कंपनी कंप परसन है लेकिन ऐसी कंपनी नहीं है कंपनी जा रही थी, कंपनी बैठी वी थी, कंपनी को भूग लगी, कंपनी को अपने पानी पिला दिया, कंपनी होश करो, ऐसी बाते नहीं है, तो कंपनी नेचरल परसन नहीं है, लेकिन कंपनी स्टिल आ, परसन, तो अब एक broad definition है, जो तीनों की बाप है, वो क्या है, resident person की definition, और यह हमारी आज की आखरी definition है, इसके बाद हम थोड़े numerical portion की तरब move करने लगे हैं, डूनें यह definition, इसके ओपर मिलेगी, आपको section 82 के ओपर मिलेगी, पढ़ने 0.1, अपरसन शेल बिया, परसन अभी मैंने दिखाया था, परसन का लगस दिखावा, उसके यहां के तीन शाखें थी, आपरसन शेल बिया, वोरा टेक्सिर, इफ ता परसन इस, resident विजल, आप बड़ी बात बताई यह तो मैं पता थी, इफ परसन इस, और अगर किसी को नहीं पता, resident विजल को न है, तो section 82, company के बारे में नहीं पता थो, 83, और EOP के बारे में नहीं पता थो, 84, वो हम अल्रेडी पढ़ चुके हैं, अच्छा आप अगर, तर फील करें, तो resident person में ना, इसने चार लोग डाले हैं, resident विजल, resident company, और federal government, federal government, असले में तर फील कीजिएगा, provincial government और local government यहां आ गए है, फील करें, provincial government और local government company के अंदर डाल दी है, लेकिन federal government हैं कितनी बड़ी government थी, कि government को किसी और के अंदर डालते हैं, तो government ने बाहर निकलाना था, तो इसको रखा ही बाहर हम ने, तो इसलिए federal government ना individual है, federal government ना एओपी है, federal government ना, क्योंकि आपको बहुत है, शेबास सरीफ तो अपने अंदर एक शेबास सरीफ है पुरा, तो इसको ना individual में डाला जाए, भाई, भाई कह रहे हैं, मैं PMLN कहूं, वो तो एक brand है, पुरा कह रहे हैं, तो ना वो individual है, ना वो एओपी है, ना वो company है, प्रोविंशल गवर्मेंट और लोकल गवर्मेंट को जबरदस्ती हमने डाला उठाके, रेजिडेंट कंपनी की बस में, लेकिन federal government को हमने अलग से प्रोटोकॉल दिया, प्रोटोकॉल है, बेस्मेंट में बस लाई जाएगी आपके लिए, तो यह क्या है जी, लेकिन federal government याद रखेगा, कि परसन जरूर है, और कौन सा परसन है, लेकिन federal government टेक्स जमा नहीं करवाती है, कभी आपने सुनें, government नहीं केस कर दिया, पाकिसान में रहते हैं, तुरकमानस्थान में, तů कभी सुनें, government नहीं केस कर दिया, कभी सुनें, हमने government के खालाफ केस कर दिया, आप तो काम भी करते होंगे, सोचते तो है ना, तो हमने केस कर दिया government तो वह government pur 진짜 है ना, हाँ सांस ने लेती government, लेकिन गवर्मेंट एक आठिफिशल परसंट है इसलिए फैडल गवर्मेंट को भी हमने कहां डाला कंपनी के अंदर डाला या अलग से पॉइंट बनाया इसके लिए और फैडल गवर्मेंट क्या है बोलें रेजिडेंट नौन रेजिडेंट पाकिस्तान की अगुमत कहा है झाल रेजिडेंग नहीं है कि लिए लिए और लेकि उन साइडवें यह नई इंडिविज्विड्या ना ये यह ना कंपणी यह लग चीज़ और फॉरण गवर्मेंट भी तो सकती है है ए ए ए फॉरण गवर्मेंट प्रॉं गवर्मेंट क्या होगी अग्य मैंप चैना ठी एक न स्वी नों acia और यह को ब्ताने को भाद नहीं है पाकिस्तान की घुक्त में नहीं है वह कि मैं फिर भी को स१े आंक लिए है जाम में प््रोविंशब मैं क्यों नहीं आ रहे हैं अब जवाब अच्वाइब देखने वली आंक होनी चाहिए आ रही है देखने वली आंक होनी चाहिए यह आ हूँ होude हूं कि अच्छा यह में अगला बड़ा इंपॉर्टेंट पॉंट है grants यह आपने ना इजरी कॉलेज में लाइब्रेडी में न है याद करके जाने है यह परसंट शल्बिया नॉन रेजिडेंट इसको दरा समझें वह कहा है चले मैं पहले इंपॉर्टेंट लिए इसके साथ इंपॉर्टेंट इदर आपने युक्सुई से याद करने कि ते इदर आओ मैं आज आपको बताता हूं नॉन रेजिडेंट कौन है हम वड़ इस नॉन रेजिडेंट इस नॉन रेजिडेंट की देफिनिशन देखी तो वहां लिखा था पॉस्टन रेजिडेंट उसने तफसील से बता दिया ना तो जो रेजिडेंट नहीं है वो क्या है अच्छा आप बताना शुरू करें आप जो वानिटी थ्री देज रुके यह यह वो जो तीसरी नई वाली बात पड़ी वह रेजिडेंट है इसके लावा बाकि सारे नॉन रेजिडेंट जो कंपनी लौ मेरी जैसे करा है अपने आपको यह सारे डिरेक्टर पाकिसान में आ जाएं या प्रोविंशल या लोकल गर्मेंट हो वह बाकि सारी कंपनी जो ए पीस अगर पाकिसान की एक होमत रेजिडेंट है तो फॉरंग गर्मेंट्स पर नॉन रेजिडेंट है यह एक्स्प्लेशन नहीं पढ़नी आपने यह इंशाला हम आगे देखेंगे कि इसरी में आ लेते हैं अच्छा जी नुमेरिकल पॉस्ट्टन के तरफ आज मूव करें एक सहाव हैं जी मिस्टर उमर उन्होंने आपको कुछ डेटा बताया है कोई नोट्स में ढूनने की जरूत नहीं है ढूना होता मैं बता देता हूं अब बंद करने भी उतनी टाइम लगए कि जितना घॉलने में लगए जल्दी सी तरफ एक सहाव हैं जी मिस्टर उमर वो यह कहते हैं कि मैं पाकिस्तान के अंदर जो है हूं और मैं यह वली इंकम जो है वो कमा रहा हूं इंकम फ्रम सेलरी कमा रहा हूं इंकम फ्रम इंकम क्या है मिसाल के दोर पर कॉलेज में कोई यह नोट करने का अनना टाइम दिया जाएगा अभी दर नेवा देखें तो इंकम फ्रम सेलरी कमा रहा हूं कोई कॉलेज के अंदर कैशियर है वो कहते हैं कि मैं कॉलेज के अंदर बैठता हूं सुबो आठ बज़े से लेके दुपहर दो बज़े तक तो छे घंटे के अंदर मैं कॉलेज में काम करता हूं कॉलेज वाले मुझे इसके तनखा देते हैं तो यह कौन सी इंकम कमा रहे है इंकम फ्रम सेलरी अचा यही बंदा घर चला गया और रेस्ट करके शाम चार बज़ से इसने अपने ड्राइंग इंदर एक खिड़की खुली है और वहां पर बिसकित और बोतलें बेचते हैं थोड़ थोरे तक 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 बेलो सुपर लेलो तो यह वादें लगा रहा हुता है तो ये इसका जनरल स्टोर है करियाना स्टोर है बॉन्जूर शॉप है तो ये कौन सी इंकम कमा रहे हैं इंकम फ्रॉम बिजनस कमा रहे हैं इसके इलावा इसने अपने घर का फस्ट फ्लोर कराये पे दिया हुए तो ये इंकम फ्रॉम प्रॉपर्टी कमा रहे है घर का फस्ट फ्लोर इसने कराये पे दिया हुए ये इंकम फ्रॉपर्टी कमा रहे है इसके इलावा ये कमा रहे जी इंकम फ्रॉम कैपिटल गेन share खरीद के बेच दी है, कुछ jewelry खरीद के बेच दी ये income from capital gain कमा रहा है फिल्हाल jewelry जहन में रख रहे है, jewelry खरीद के बेच दी ये कमा रहा है income from capital, थोड़ी alignment थोड़ी इधर करो income from capital gain, अच्छा जी, इसके लावा, अगर आप कोई भी income कमा ले इसका आप नाम रखेंगे income from other source आप नोकरी करके जो पैसे कमा रहे हैं वो income from आप business करके जो पैसे कमा रहे हैं कारुबार करके वो income from business आपने घर कराये पे दिया हुए income from property आपने कोई जियूरी खरीद के बेची है वो income from capital gain और इसके इलावा अगर आपको income कमा रहे हैं वो income from other source जल्दी बताएं yes no में आगे चले हसने की बात नहीं है यह आपका कारुबार है आपने अपना उपर वाला पोर्शन कराये पे दे दिया शादी कराके उपर वाला पोर्शन कराये पे दे दिया नहीं आपने कोई जील्री बेची है नहीं वो तो बेगम जील्री ला रही है उल्टा आपने कोई जील्री बेची है तो इन चारों में से आपने कोई activity नहीं की इसका मतलब है जो बची कुछ income हैं वो कहाँ fall किया करेंगी income from other source शायद ये वो पहली income हो जो आप जंदगी में कमाएं income from other source अच्छा articles में ही करवा लेंगे ना आप इसलिए में कह रहा हूँ अच्छा तो ये पांच किसम की income हैं जो एक बंदा कमा सकते हैं इन पांचों का जब हम total मारेंगे तो इसका जवाब होगा total income बड़ी वाद बताई इन पांचों का जब हम total मारेंगे तो ये क्या आएगी total income अच्छा इसके बाद इन साहब ने कोई नो कोई हो सकता है जकात पे कियो इन साहब ने कोई जकात पे कियो जकात एड होनी चाहिए या लेस होनी चाहिए क्योंकि सेलरी आती है सेलरी आ कारोबार से पैसे आ कराया आ कैपिटल गेंज जिलरी बेच के पैसे आ सलामी आ जकात जा तो जकात जाती है आपके पास से पैसे जाएंगे तो ज़कात को add करेंगे? less करेंगे? less करेंगे ज़कात को less करेंगे ये ये का आपको benefit मिलेगा ज़कात को आपको less करने की ज़ाज़त होगी और जो cut cut recom में पैसे बचेंगे इसका नाम आप रकेंगे taxable income taxable income का उर्दू में मतलब क्या है? ऐसी इंकम जिस पर टैक्स लगेगा अब जी ये सहब कहते हैं मैंने तीन लाख रुपिया सेलरी कमाई है और जी मैंने फाइव मिलियन इंकम फरूम बिजनस कमाई है इंकम फरौपिटी मैंने कमाई नहीं कैपिटल गेन इंकम मैंने पचास सजार प्या कमाई है सलामी मुझे किसी ने दी नहीं दूर से देखके शाबश देखे चले गे सारे अल्ला आपका निवी के बानों कहके टोटल कितना बन गया निकाल लें जो बैगों में पड़े हैं फाइव थ्री फाइव थ्री फाइव जिरो ट्रिपल जिरो इस में से माइनस करेंगे जी आप जकात जकात फर्स करें नहीं टू पॉइंट फाइव परसंट आपको रेट याद होगा वो हमारे सलेवस में नहीं है वो इसलाम की नजर में आपको याद है 2.5% बड़ी अच्छी बात है लेकिन वो हमारे सलेवस में नहीं है रेट याद करना और जकात की अमाउंट पेपर में हमें गिवन करेगा जकात हमें निकालनी नहीं पड़ेगी क्योंकि जकात income पे नहीं होती जकात assets के उपर होती है तो इसलिए जकात हमें निकालनी नहीं पड़ेगी जकात की amount हमें given किया करेगा तो किसी ने over efficient नहीं बना कि जकात में data से खुद निकाल लेता हूँ जकात वो आपको given किया करेगा जकात भी सवाल में given है यह सारा data सवाल गाए अब बता दें इसके taxable income कितनी है चलें जी नोट किल ले तो एक बंदा पाकिस्तान में कितने किसम की income कमा सकता है पांच किसम की income कमा सकता है आज याद करने वाला विसे बड़ा थोड़ा सा है resident company के तीन points है और resident aop का एक point है resident vigil का आखरी point है सासत नोट करें होते हो अचा अचा अभी यह है 10 letter पे चेक भी किया या बच्चों पे रिलाय कार रहे हो हां जी जी चलो मैं इसमें बात करता हूं कर ले वाही जल्दी कर ले कर ले वाही जल्दी कर ले जी थे इस कर रहा है जुआधा कर ले दो उपनानों के दो बना रह रहे हैं अर गुस्क में बाखी के देन हो चैना में रह रहा है और चैना के जो इसकी ने मिलड़े है वो बाखी के दिनों पे प्लास पैइफ और जोनों में ने यह फुल कि इतने लाख रुपे कमाई है 53 लाख रुपीज कमाई है कि इसा ही है 53 लाख रुपीज कमाये है लेकिन आप इस तरह नहीं देखा करेंगे हम तो मिल्योंस में बाते करेंगे बचपनल में आम रुपीज में बाते कुछ्रों करते थे फिर बड़े हो गए हमने थाउज़न्ट में बाते कि इत्मक्छण मिलियन अब आपने नोट्स में आएं तर्तीब से कोई यह तीसरा चोथा सफ़र बनेगा कौन सा पांचवां सफ़र बनेगा यह आ रहे लिखा हुआ फर्स्ट चेडियूल और जिनके बास किताबें डबे डूबे बदल चुके हुए है फर्स्ट चेडियूल इसमें लिखा हुआ रहे है डिवीजन वन इसमें लिखा हुआ रहे है रेट्स पर आफ टेक्स फॉर इंडिविजुल्स एंड एओ पीज्ट क्लेयर अच्छा जी अगर एक बंदा 600,000 से कम कमाए पाकिस्तान में तो उसने टेक्स कितना देने है जिरो परसंट अगर 600,000 से ज्यादा कमाए बट ड़स नट एक्सीड एट लैक लेकिन 800,000 से ज्यादा ना कमाए तो उसके लिए रेट कितने परसंट है यह तरह हमारे वाला बंदा रूनें क्विस्टन आपके सामने हुआ वै क्विस्टन जो आपने रिजिस्टर पर देखे है उसको कंपेर करें जरा हमारे वाले बंदे से हमारे वाले बंदा किस सीरियल में गर रहे हैं अमीर है अमीर कबीर है अच्छा यह यह आप लोगों ने खुदी काटेगरी में जो एए। अमीर अमीर करीब अमीर कबीर अमीरुन कबीरुन कबीरुन शदीदुन यह खुदी कैटेगरी जबना दी है सेलें ढूंडें जी किस कैटेगरी में आ रहा है सीरियल नमबर सेवन अब जो लोग परिशान होके देख रहे हैं उनके लिए इसको कहते हैं 5.3 मिलियन बोलें क्या कहते हैं 5.3 मिलियन एक, दो, तीन, चार, पांच, छे छे डिजिट के से पहले अगर कोई लफस आ रहा है साल के तोर पे यह मैं लिखता हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे गरमांडे होगे, कितने, छे इससे पहले अगर मैं टू लगा दू तो यह क्या है, टू मिलियन यह क्या है, टू थाउदन बड़ी वास है याँ, चारें हम यह क्या है, टू मिलियन यह क्या है, टू मिलियन यह क्या है, टू मिलियन ये क्या है 4.2 मिलियन अच्छा जी अब अगर आप इदर डबे में आएं तो डबे में है सीरियल नंबर 7 सीरियल खाने वाला नी एस वाला ये है सीरियल नंबर 7 जिस बंदे की इंकम 4 मिलियन से ज्यादा हो लेकिन ये टेबल जाद करेंगे कल कितने लोग याद करेंगे कुछ करें याद करेंगे वैसे पेपर में ये दिया होता है पेपर में दिया होता है आप ये टेबल जाद करें बैठके पेपर में इसाला दिया होगा फिर भी याद करेंगे दिवाने हैं पेपर में दिया होगा नहीं दिया होगा क्या मतले मैं कह रहा हूँ दिया होगा ठी फॉर मिलियन से ज्यादा और सिक्स मिलियन से टेक्स हम इंशाला कल निकालेंगे इस पर टेक्स निकालना हम कल सीखेंगे फिलाल मैं आप से पूछ रहा हूँ कि इस पर जो टेक्स लगेगा वो किस रेट पर लगे फोर मिलियन से ज्यादा और सिक्स मिलियन से कम यानि फाइब पॉइंट फ्री मिलियन अब अगर मिलियन मुलियन किसी को समझ नहीं आ रहे तो भाज़ें ये तो समझ आ रही है ना कि ये जो चार और छे हैं इसके दरम्यान पांच शरीय तीन है तो ये कौन सा सीरियल नमर इस सेवन और कल इस पर हम क्या निकालेंगे टैक्स कर आपने त्यार हो क्या आने है इद वाले कपड़े बड़ी इद वाले कपड़े पहन क्या आने हैं खुनों खुनों अच्छा जी तो टैक्स जो है वह आपने इसके उपर निकालने है ठीक है ओबर कल इंशाला हम निकालने आप त्राइब करेंगे टेक्स निकालना तो अब उपाइजन टाइम है आई नो डेट यू नो डेट टाइम इस देर तो क्वेस्टन नमबर 11 हो गया था सेवन निकालने दरा होम पुसंद करते हैं आप होम में करते हैं जा लाइब रेडी में अब अब हो में कराईएगा कर सेवनटीन जिसका पहला पॉइंट है रिमीज साथवाले के रिजिस्टर पे लिखें होम वर्क और आज की डेट लिखें होम वर्क लिखें आज की डेट लिखें इसके चारों पॉइंट करेंगे बबलू के लो परिमीज वला खलील वला अलीव वला स्मित वला अच्छए इलेवन में एंद रहा है एलेवन में पॉइंट टू पॉइंट फॉर से शुरू करते हैं पॉइंट फॉर पारूप ट्रेडिंग लसी वस इन कॉर्परिट एज़ लिमिटेड लाइविलिटी कमपणि कंपनी है कंपनी के लिए रूल हमने पड़ा था कि पाकिसान के लौ में अपने आपको रिजिस्टर करवाए इसने पाकिसान के लौ में अपने आपको रिजिस्टर नहीं करवाया वा बलके कहां के लौ में रिजिस्टर है यूई में दा मैनेजमेंट एंड कंट्रोल वस सिट कि तो फोरन लाँ में अपने आपको रिजिस्टर कर Wати कि अपने आपको रिजिस्टर कर वा क्या एक क्या व경 करे कूछ आपकर ने पता कि वाया कर विलून रही है या होली आउटसाइड हो जब होली इन पाकिस्तान होगा तो ये प्सक्राइब ऑपन क्षच कंपनी यह विल बीकांसेरेड ऐसे रिपन कंपनी जोने बंद कर लिया हुआ सब कुछ only in Pakistan. Therefore, Farooq Trading LLC company therefore Farooq Trading LLC company will be considered as resident company आगे जलें जी, point two Asif Learning Center is a partnership concern तो ये AOP है? बिलकुल AOP है partnership होती है AOP providing IT services in Pakistan and United Arab Emirates and Saudi Arabia अब तो 31 जलाई 12 हमारा साल बताएं किया है? यकम जलाई 10 से 31 11 अब तो 31 जलाई 10 यहाँ तक the management and control was situated पार्टली इन और यकम अगस से सारा management and control shift कहा हो गया है? लें जी तो दुबई चले गए अब हम क्या करें? बाइजन ग्रीन वाली लाइन देखें क्या ये green जंडा पाकिस्तान में इतना रसा रहे हैं ये? अगर ये पाकिस्तान में इतना रसा रहे हैं क्या सब का रहना जरूरी है या पार्टली? क्या management and control जो है वो partners की situate कर रही थी पार्टली इन पाकिस्तान? क्या ये situate करती रही है एक महीना? तो बता दें अगर पार्टनर्शिफ फर्म वाले पाकिस्तान में एक महीना एक दिन भी रुक जाएं पार्टली होली दुरूरी नहीं है तो पार्टनर्शिफ फर्म क्या बन जाएगी तो लिखें एन यॉपी विल बीया रिजिदेंट एओ पी लिख लेंगे आगे मैं तो बाहनी उता देता हूं सुन लें एन अपी विल बीया if the management and control is situated only or partly in Pakistan, anytime in the year, in Pakistan in this case as management and control of Asif is partly in there for it will be considered as कल्यात करा दिजिएगा class में दुबारा लिख लेंगे Q7 के B पे भी नजर मार लेंगे असान सा है कर लेंगे ये भी ट्राइ बलोजिस्तान कमेंट का इंपलाई है कर लेंगे प्लाई सेवन का भी भी होमवक में कर लें कल इंशाला डिसकस करते हैं